नीम करोली बाबा की महिमा अत्यन्त न्यारी है भक्त जनों की माने तो बाबा की किरपा से सबी की बिगड़े काम बन जाते हैं यही कारण है कि बाबा द्वारा बनाए गए सबी मंदिरों में भक्तों का सेलाव उमर पड़ता है नीम कुरूली धाम के बारे में कई कथाएं पर चलिते हैं बाबा ने 1962 में इस जमीन पर कदम रखा था और जन्मानस को अपने चमतकारों से आकर्चित किया बाबा के देशी भक्त नहीं बलकि विदेशों में भी भक्त है नीम कुरूली बाबा का आश्रम आधुनिक जमाने का धाम है यहां पर मुख्य तोर से हनमान जी की पूजा होती है इस जगा को कैंची कहा जाता है इस जगा का नाम कैंची इस सडक पर पड़े हुए दो मोडों के नाम पर बना हुआ है कैंची दाम उत्राखंड के ननिताल जिले में है भवाली अलमोडा रानिकेत रास्टे राजमार के किनारे पर इस्तित है 24 मई 1962 को बाबा के पावन चरण इस भूमी पर पड़े थे और 15 जून 1964 में हनमान जी की मूर्ती के परसिस्टा की गई तबी से हर 15 जून को यहां मिला आयूजित होता है बाबा की महिमा का अध्यात्म एपल के संस्थापक स्टीव जॉब्स को भी मिला था यही वज़ा थी कि स्टीव जॉब्स और फेस्बुक के मालिक मार्क जुकनबर्ग भी अपने मुश्किल भरे दिनों में बाबा की पास आये थे हर 15 जून को बाबा के यहां एक विशाल मिला आयूजित होता है और यहां मिला अब एक तीर्थ का रूप लिता जा रहा है भक्तों का सेलाब दिन परते दिन यहां बढ़ता जा रहा है यह मंदिर उचे-उचे पाहडों के बीचते गिरा हुआ है यहां हनमान जी की मूर्ती के अलावा मादुर्गा और सिता माता के भी मंदिर बने हुए है यहां आने वाले सभी भक्तों की समस्याएं हल हो जाती है बाबा की आश्रम जरूर जाएं और उनकी किर्पा जरूर प्राप्त करें धन्यवाद यहां प्राप्त की समस्याएं